नमस्कार, Sheela ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए नींबू का अचार। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी बना था गाइस नींबू का अचार। आप भी ऐसे बना सकते हैं और सालों साल रख सकते हैं, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगा। ये देखिए इस तरह से। तो मैं केवल दो भाग ही की हूँ, आप चाहें तो इससे भी छोटा छोटा आप नींबू काट सकते हैं। तो थोड़ा सा जल्दी गल जाता है छोटा छोटा काटने से, लेकिन वही है थोड़ा सा बाद में बहुत मैसी हो जाता है। और इस तरह से बड़े बड़े काटेंगे ना तो आपका अचार जो है देखने में भी सुंदर लगता है और गलने के बाद ना बहुत ज़्यादा मैसी नहीं होता है। तो ये देखिए इसको मैं कैसे बनाई हूँ, चलिए आपको बताती हूँ। तो ये देखिए एक किलो नींबू ले ली हूँ मैं। तो नींबू का आकार थोड़ा बड़ा है और रसीला है, तो आप जब भी नींबू का चुनाव करें तो रसीला ही करें और दाग वाला नींबू बिल्कुल भी ना लीजिएगा। नींबू में कोई दाग नहीं होना चाहिए। ये देखिए साफ़ और फ्रेश नींबू ही लीजिएगा और जिसमें रस से भरा हो। ये देखिए तो मैं इसे दो भाग में काट ली हूँ, तो आप चाहे तो इसे चार भाग में भी काट सकते हैं। तो ये देखिए सरसों का तेल है जिसे मैं गरम करके ठंडा कर ली हूँ। सरसों का तेल लगभग ढाई सौ ग्राम है। ये देखिए सारे पचफोरन के मसाले हैं जो अचार में पड़ते हैं। इसमें सौंफ है, जीरा है, मंगरेल है, अजवाइन है, सरसों है, मेथी है। इसे मैं हल्का सा भून ली थी, तो भूनने पर टेस्ट बहुत अच्छा आता है गाइस। और देखिए मैं इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर डाली हूँ और हल्दी पाउडर दो चम्मच के बराबर है। और ये मसाला मैं जो मसाले मैं खड़े डाली थी वही मसाले मैं इसको पीस के डाल रही हूँ, तो थोड़ा उसका भी स्वाद आ जाएगा। तो इसे पीस के भी डालें थोड़ा सा और थोड़ा खड़ा भी डालें। आइए देखिए स्वाद अनुसार मैं नमक डाल रही हूँ, तो आप तो नमक अपने अचार के क्वांटिटी के अनुसार ही डाल लीजिएगा जितना आपका अचार है। आइए देखिए हींग डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच। तो हींग तो अचार में बहुत ज़रूरी होता है गाइस, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। आइए देखिए कश्मीरी लाल मिर्च है, तो इससे कलर भी बहुत प्यारा आता है और अचार ज़्यादा तीखा भी नहीं होता है। अगर आपको तीखा खाना हो तो आप जो नॉर्मल लाल मिर्च का पाउडर होता है आप उसे भी डाल सकते हैं। ऐसे देखिए मैं अच्छे तरह से मिक्स कर लूँगी ताकि इसका जो नमक वगैरह है अच्छे से गल जाए। और इसे मिक्स करने में टाइम दीजिएगा थोड़ा सा। ये देखिए आप चाहे तो बिना तेल के भी बना सकते हैं, उसका भी मैं रेसिपी डालूँगी, वो भी अचार बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है। ये देखिए इसे मैं अच्छे तरह से चला के मिक्स कर ली हूँ। अब जो मैं नींबू काट के रखी थी उसको मैं इसमें मिला दी हूँ और इसे अच्छे तरह से मिक्स कर ले। ये देखिए इसकी कोटिंग अच्छे से हो जाए।
और झटपट बनने वाला अचार है गाइस, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। मुश्किल से पाँच मिनट लगे थे बनाने में। बस मसाला वसाला आपको तैयार करने की ज़रूरत पड़ती है थोड़ा सा। मसाला तो वैसे भी मैं तैयार करके ही रखती हूँ जार में भर के, जब ज़रूरत होती मैं फट से बना लेती हूँ। तो ये देखिए मैं अच्छी तरह से इसे मिक्स कर ली हूँ, कोटिंग कर ली हूँ। और यह अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है गाइस, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसे बने हैं। तो इसे धूप में ज़रूर दिखाइएगा और इसे कपड़ा बांध दीजिएगा, अभी ढक्कन ना लगाइएगा इसमें। ये देखिए इस तरह के जार में आप भर के रख दें। तो जार भी आप सूखा ही ले, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं लगा होना चाहिए, एकदम ड्राई होना चाहिए जार आपके, क्योंकि ज़रा से भी पानी लगा रहेगा ना तो आपका अचार ख़राब हो जाएगा। इसका बेहद ध्यान दीजिएगा। और धूप में दिखाने के बाद ना इसे सेक करते रहिएगा, हिलाते रहिएगा, ताकि इसका मसाला जो है अच्छे से, कभी-कभी ऐसा होता है ना मसाला नीचे आ जाता है, तो आप हिलाते रहेंगे ना, इसे सेक करते रहेंगे तो जो मसाला है सब में कोटिंग हो जाएगी अच्छे से। आप देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में, कलर कितना प्यारा आया है। तो इसी तरीके से आप मसाला यही रखिएगा और तेल मत डालिएगा। तो देखिएगा वैसे भी अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है गाइस, बिना तेल के भी, लेकिन ये वाले अचार में आपका अलग ही स्वाद आएगा। जो तेल वाला अचार बनता है ना उसका स्वाद अलग आता है और जो बिना तेल के बनता है उसका स्वाद अलग आता है। तो देखिए अचार हमारे बन के तैयार है। तो वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो ढक्कन ना लगाइएगा, पहले धूप में ज़रूर रखिएगा इसे, वो तो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो कम से कम एक हफ्ता के बाद आप ढक्कन लगाइएगा, आपके अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। तो वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ऐसे अच्छी अच्छी वीडियो मैं लेकर आती रहूँगी। तो आपको कौन सी रेसिपी चाहिए आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं बनाने की कोशिश ज़रूर करूँगी। Thanks for watching.